तो hey guys welcome back to another video. आज मैं दूसरा वीडियो अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात था। हाँ गाइस, आज मैं आप लोग को बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ bgmi data transfer को लेके। आप लोग का bgmi का जो आईडी है वो आप लोग ट्रांसफर करना चाहते हो pubg mobile में, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना, आप लोग को हर एक डिटेल मिल जाएगा कैसे आप लोग अपनी bgmi की आईडी pubg mobile में ट्रांसफर कर सकते हो। तो गाइस, जैसे आप लोगों ने जो pubg की आईडी थी वो bgmi में ट्रांसफर की थी, वैसे ही आज मैं आप लोग को तरीका बताने वाला हूँ कि आप लोग bgmi की आईडी जो pubg में ट्रांसफर करना चाहते हो वो लोग कैसे करोगे। तो आज के वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच जरूर करना, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन बटोर के लेके आया हूँ, तो प्लीज़ यार वीडियो पूरा एंड तक वॉच जरूर करना। तो गाइज आप लोग को यहाँ पे सबसे पहले एक न्यूज़ देना चाहता हूँ जो कि निकल के आया है हमारे एक टेक्निकल यूट्यूब चैनल की तरफ से, जो कि ये बताएं कि bgmi unban को लेके एक बढ़िया सा न्यूज़ निकल के आया है। तो उसको यार आप लोग को बताना जरूरी है क्योंकि आपका भाई हर एक इन्फॉर्मेटिव जो bgmi से रिलेटेड न्यूज़ है वो आप लोग के लिए लेके आता है। तो ये भी बताना जरूरी है कि उसने, उस बंदे ने क्या कहा है और bgmi unban का क्या न्यूज़ है, तो उसको भी बताना जरूरी है। तो गाइज यहाँ पे आप लोग ऑन स्क्रीन देख सकते हो इन्होंने क्या कहा है।
लीक ही है, so again take it with a pinch of salt. लेकिन दोस्तों bgmi is coming back और पता है कौन इसको पब्लिशर, जो नए पब्लिशर्स है वो कौन है? जियो या फिर एयरटेल। जी हाँ, वो ये गेम लाने वाले हैं, फरवरी 2023 में आने वाला है ऐसे कहा जा रहा है। लेकिन जैसे मैंने कहा ये अभी भी लीक ही है, so take it with a pinch of salt.
तो I hope इनका बात आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं, आप लोग अगर bgmi की आईडी pubg में ट्रांसफर करना चाहते हो तो आप लोग को क्या स्टेप करने होंगे जिससे आप लोग अपनी bgmi की आईडी pubg में ट्रांसफर कर पाओ। तो चलो यार इसके ऊपर यहाँ पे डिटेल में बात करते हैं और आप लोग को यहाँ पे कुछ प्रूफ भी देते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम कुछ दिन पीछे चलते हैं। आप लोग जब bgmi से pubg में ट्रांसफ़र किए थे, मतलब pubg से bgmi में ट्रांसफ़र किए थे आईडी, तो गाइज आप लोग को यहाँ पे ऑफिशियल अकाउंट ट्रांसफ़र का ऑप्शन देखने को मिलता था। बट जो लोग भी यहाँ पे सर्च कर रहे हैं कि bgmi से pubg में ट्रांसफ़र हो जाए, तो आप लोग अगर सेटिंग में जाओगे तो अकाउंट ट्रांसफ़र का ऑप्शन नहीं मिलेगा। और भाई अगर आप लोग रिपोर्ट करके एंड वगैरह वगैरह करके अकाउंट ट्रांसफ़र का ऑप्शन मांगोगे तो कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। एंड हाँ, एक वेबसाइट भी निकल के आया है जो वादा करता है कि आप लोग का bgmi से pubg में जो आईडी है वो ट्रांसफ़र करा देगा, तो उसकी तरफ चलते हैं एंड उससे हम लोग कराते हैं एंड देखते हैं होता है या नहीं। तो गाइज वेबसाइट को यहाँ पे दिखाना इलीगल है और भाई येलो डॉलर हो जाता है, तो गाइज उसको हम नहीं दिखा सकते। तो यहाँ पे मैंने ट्राई किया है एंड बहुत ज़्यादा ही ट्राई किया, उसमें फेसबुक आईडी पासवर्ड मांगता है आपके मेन आईडी का। तो भाई होगा क्या, अगर आप लोग आईडी पासवर्ड दे दोगे तो आपकी आईडी की लग जाएगी सिंपल, एंड अगर आप लोग की आईडी के साथ लगेगी नहीं तो सीधा आपकी आईडी की ही लग जाएगी। तो गाइज प्लीज़ उसको फॉलो मत करना। एंड बहुत सारे बंदे बड़े बड़े यूट्यूबर्स को देख के यहाँ पे कि वो लोग pubg mobile में गए and same outfit and same नाम के साथ वो लोग गेम खेल रहे हैं, तो वो सोच रहे हैं कि data transfer हो रहा है। एंड आप लोग को बता दूं वो लोग आईडी को दूसरी आईडी ली है उनके सब्सक्राइबर लोग भी गिफ्ट कर देते हैं, बाकी आईडी खरीदने पे मिलता है, आप लोग को भी पता होगा। तो गाइज वो लोग नई आईडी लिए हैं pubg mobile की, जिससे वो लोग गेम प्ले कर रहे हैं। तो आप लोग को सर्च करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आप लोग को मैं यहाँ क्लियर कर देता हूँ, नहीं तो यार आईडी बैन करवाना हो तो सर्च करो एंड इलीगल काम करो। बाकी यार जैसे भी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ आएगा मैं आप लोग को शेयर कर दूंगा, चैनल सब्सक्राइब कर लेना इसके लिए। बाकी यार आज के वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।